बिस्मिल्लारामारेररहीम, आज का जो हमारा टॉपिक है वो पॉइंटिंग डिवाइस की ही एक्स्टेंशन का एक अगला टॉपिक है, हमनों ने शुरू किया है असल भी इंपूट डिवाइस को, और इंपूट डिवाइस के हम लोग स्टार्ट किया था, फिर पीबोड के ब सब्सक्स कया, फोराइस के लिवाइस को सब्सक्राइब, फिर हम बात करें हैं वो cultura है, माँस है तो ब्यूंतिंग डिवाइस च्रह की इसी तरह हुआ हो लिए ही जो है वह एक पॉंटिंग है यहां पी जो हम बात कर रहे हैं माउस है तो वह यहकोई निवाइश से तरह शुरूब लिवाइश he i a device pointing device right nia device मतलब यहां पे trackball यह जो trackball लगाते है mouse यह mounce लगाते है pointing stick यह लगाते है यह क्या है यह pointing device है that is used to control the position of pointer over the screen यह भी position control कर रही है pointer की जो mouse है वो भी position control कर रहे है जो pointer stick है जो stick कर रहे है joystick भी यह कर रहे है तरी the definitions सारों की आहिसा नहीं अलोग मौस मैंस की तरह नहीं है और ट्रेक बॉल से स्प़ॉते ळिसा नопас तैक तो इसलोग मॉवह एक तोह इसलोग मौस फिम्ड़ी कि वॉन दब ट्रैद के वीचियो अवरंधाında को कि गॉत hm तो इस तरीक से और उसके बादर बादर उसे देन माउस तो यह कम जगा गहता है अच्छा काम जगा इसी ऐसे घहता है जिसे आपने लिची तेख लो इसके बटन बना वहाँ तो आप इस बटन को भूब करना है तो जो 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 ट्रैक बाल उते हैं उसके बाल को लेफ राइट करना है तो जो जितनी भी स्टेसरी ऊपने टोंच नी रहे हैं तो अच्छा का बहल चेका है मोर है और फεί1 घृतिれंगे क्लि शक्तिर्च यह इसलिए जिसरों दीछा किरें अबंड बाव द्रौ 걸로 तेस्रों च्छेश्ट sì chips यह गोजारिम सुरैंग मॉस थे और दा यहां पिर खरम यानिक जूखत नहीं है नहीं है यापर कंट्रोल दा पॉसिषिन और फिरसर बाइं जाफिक है योजिए जाने यूजर जो है वो पोजिशिन जो है कर सर्क पर सकता है यह उजता लूजिएम प्रेञाइं इस थाम आ फिंगर इस डिवाइस इस पापलर इन ग्राफिक डिजैनिंग के इन जिवाइस है ये ज्यादा यूज होती है ख hip हो गया ये तरफ कुछ laptop के keyboard पे होती है, कुछ के नहीं होती है, तो आई हम इसको देख लिते हैं क्या है, Pointing Stick is used to control the position of the pointer over the screen, because it's the same of a pointing device. Pointing Stick is an input device and is usually placed between the keys G, H and B. G, H and B, इसके दर्मियान यहां पे ही होती है, of the keyboard and use of the pointing stick is very common in laptops, laptops के अंदर इसका जो use है, वो common है. उसके बाद आ जाते हैं, हम जोयस्टिक के पर और जो बाग के दिवाइसे हैं उसके जोयस्टिक, joystick, joystick is a pointing device that is used to control the position of the pointer over the screen, same definition आगी, use of the joystick is very common in graphics and games, games के अंदर और ग्राफिक के अंदर इसका जो use है, joystick का वो common है, it is a lever-like input device that has one or more button over it, and which over it which are used, which are called switches or triggers, इनको switches भी का जाता है और इनको triggers भी का जाते है, triggers, switches, वो button होते हैं, joystick के, MC कोज में नहीं आ साथा है कि था, buttons of the joystick are called switches, triggers, तो यह आपने बाद लाद रखे हैं, user can move the joystick in the relevant position to control the position of the pointer, to control the position, to control the pointer position, pointer position जो होता है, उसको over control करने हैं इसनभाले है, आप नहीं देखा होगा कि टोकन मजरा कि जो games बच्चे खेने चाते हैं, तो उसके उपर एक lever सा लगा होता है, कि जिससे वह आप फाइल कर रहे हैं, जो भी है, उससे आप move कर रहे होते हैं, वह उसका game का joystick है, या आपने PS3, PS4 यह games वह हैं वह आपने खेले होगे, उसके जो controller होता है, उसके उपर भी एक lever type एक button होता है, जो आप left, right, up, down, move कर सकते हो, यह आपने यह games खेली हुए हैं तो उसके अंदर यह FIFA game आप खेल रहे होता है, उसके अंदर भी जो controller है, उसके अंदर भी जो controller है, उसके एक controller है, वो भी यह सेम काम करती थी या आज बलाक बैरी और बलाक बहरी के इस तरह के यह काम है लेकिन जो जोडिक होगी यह लिविर टाइप है लिवर का मतलब होते है जैसे आप पैंसिल हो थे पैंसिल को खना करें यह भी आ वह जिए अकशी बमन ऐसा वहा हूगा और यह गेपस के और ग्राफिक डिसाइनिंग के अंदर इसका जो यूज है वो इसके बात आचाहे है तुछ स्क्रीन, तुछ स्क्रीन, तुछ स्क्रीन, तुछ स्क्रीन इस अधिस्प्ले डिवाइस, यह दिवाइस that allows the user to interact with the computer by using their by using their finger or stylus, यह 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 दिवाद है तुछ स्क्रीन, तुछ स्क using his finger or stylus, stylus, stylus के होता है वो आपने जैसे samsung तुछ mobile अउसके साथ एक stick काती थी, आपने देखियो यह stick, वो stick जो थी उसकी मतल से आप उसको touch भी कर सकते हो, उससे आप उसको selection अगरा कर सकते हो, तो वो stylus है, उसको stylus कर सकते हो, यह finger से यह stylus से जो भी वो अलाउ करता है, उ उससे आपस को कर सकते हो, touch screens are used on the variety of the devices such as the computers, laptop, display, smart phones, tablets and the ATMs, इन के अंदर इसका स्नमाल जो है वो, आम है, smart phones के अंदर, tablets, tabs आपने देखिये, वो फिंगर से उसको जो है, वो left, right, tap, move कर रहे हो, यह को इसी select कर रहे हो, ATM है, तो जालतर ATM है, यह से काफी सार ATM जो है, वो touch screen है, लेकिन कुछ buttons बाले भी है, तो side buttons होते हैं, जो भी आप transaction को रहे होते हैं, तो आप कर सकते हो, लेकिन काफी सारे touch screen है, कि आप उसके screen के उपर, आप input देके, आप output भी ले रहे हो, और यह input भी, इस वज़े से हम कहते हैं, जो touch screen है, यह input भी लेरी, और output भी लेरी, इस because not only it is capable of accepting input, it also displays the output from the computer, यह display भी कर रहे है, output भी दे लिए और input भी लेरी, इस वज़े से आयो device है, उसके बाद आजाता है, कि आपके पास next topic और वो next है, आपके पास touchpad, touchpads होता है, यह laptop के उपर common है, तो touchpad is a pressure sensitive device, that is used to control the position of the pointer over the screen, same है, यह pressure sensitive device है, इसके मज़े से भी आप उसको connect कर रहे होते हो, use कर रहे होते हो, आप उसको, screen को control करने के लिए, pointer की position, touchpad is also known as a trackpad, इसको trackpad भी कहते है, touchpad और trackpad एक ही नाम है, it is an input device that is used in laptops, used in laptop to function like a mouse, यह नि माउस वाला काम आपका touchpad कर रहे है, और हर laptop क्योपर आपको touchpad के रिया सा मिलता है, बिलकुत अपने screen की keyboard होता है आपका, उसके बिलकुल नीचे, keypad के बिलकुल नीचे जो है वहाँ पे, तो उसके भी दो portion होते है, एक left click और right click का buttons भी होता है, तो बाकि उसका touch screen है, जैसे मैं आप यह move कर रहे हो, तो मैं आपने वो उसी laptop को recording कर रहे हो, तो इसका एक touchpad है, जैसे मैं move कर रहे हो, तो इसकी movement से ही आपको यह कर सा, जो हो, बूव होता हो बना जरा है, तो pressure sensitivity का pressure sensitive यह हो आदे है, आपको ज्यादा press करना है, बसकी यह है कि आप उसको slightly करेंगे, तो यह नि, little bit pressure वो जो है, उसको feel कर सकता है, और उससे आपका movement जो हो सकती है, अच्छा जी, उसके बाद है, ज उसके बाद आखरी, light pen, light pen, a light pen is a light sensitive pointing device, commonly used to select a modify the text under the data on the screen, यह light use करते होगे screen के उपर, data modify कर सकता है, और यह light pen होता है, यह हर एक computer के पर काम नहीं करता, यह कुछ खास के समक्री devices होती है, जो के, उसका जो, यह आपके वैलो के, pen-based systems होते हैं, उसका पूरा एक system होता है, यह आपने अक्सर दिखा हो कि जो अक्सर लोग video record करे होते हैं, YouTube के उपर, तो वो screen के उपर, my hand, वो write कर रहे होते हैं, तो screen पर लिखा जा रहा होता है, असल में वो यह pen-based system यूज़ कर रहे है, light pen होता है, जो के wireless wire दोनों हो सकते हैं, और ज़्याद तर यह wire वाले होते हैं, तो उसके मैंसे वो, आप system के असन connect करते हो, उसस सब्सक्राइब करेंगे, वो screen के उपर आपको display बहुता चला जाबर video record होगी, तो यह आज कल एक common है, video recording के अंदर भी, तो light pen क्या है, a light pen is a light-sensitive pointing device, commonly used to select and modify the text on the data on the screen, light pen is used with CRT monitors, CRT monitors वागे साथ यूज होता है, बाकि यह tabs के साथ भी यूज होना शुरू हो गया, a light pen is also known as sty stylus, इसको stylus भी का जाता है, light pen is also used with the graphics tablet, tablet के साथ भी उज होता है, और CRT के साथ भी उज होता है, due to the invention of the touch screen, the use of the light pen is not so common now, test screen आगे हैं, तो test screen के उपर यह input देने के लिए, तो इसका इतना जादा common नहीं रहा, लेकिन चुक्कि यह आप YouTube आगी है, तो YouTube से वीडियो रिकॉर्ड हो रहे हैं, तो यह थी जी हमारी आज की वीडियो और उमीद करते हैं, वीडियो आपको अच्छी लगी होगी और पसं श्यवियो